साथियों नमस्कार, मैं Dr Suresh Pandey आज आपके समक्ष मोतियाबिंद ऑपरेशन और कृत्रिम लेंस प्रत्यारोपण के आविष्कार की रोचक कहानी आपके समक्ष साझा करने के लिए यहाँ उपस्थित हूँ। साथियों, मोतियाबिंद यानी कि कैटरेक्ट एक ऐसा नेत्र रोग है जिसमें आँख का लेंस अपनी पारदर्शिता खो देता है और आँख के लेंस की पारदर्शिता समाप्त होने के कारण अथवा प्रभावित होने के कारण व्यक्ति को धुंधला दिखाई देने लगता है। एडवांस स्टेज में मोतियाबिंद होने पर व्यक्ति की आंख की रोशनी बहुत कम हो जाती है और कई बार पके हुए मोतियाबिंद की स्थिति में रोगी को बिल्कुल दिखाई देना बंद हो जाता है। साथियों, आज से कई वर्ष पहले जब कृत्रिम इंट्राओकुलर लेंस का आविष्कार नहीं हुआ था तो उस समय कृत्रिम इंट्राओकुलर लेंस के आविष्कार से पहले रोगी को प्लस टेन डायोप्टर का मोटा चश्मा लगाना पड़ता था और इस मोटे चश्मे को अफिकी ग्लासेज कहा जाता था। इस मोटे चश्मे को लगाने के बाद रोगी को कई परेशानियों का सामना करना पड़ता था, इसीलिए उस समय मोतियाबिंद के पकने पर ही चिकित्सक मोतियाबिंद का ऑपरेशन करते थे। साथियों, 8 फरवरी 1950 को एक नेत्र चिकित्सा जगत में बहुत बड़ी क्रांति का आगाज हुआ जब British eye surgeon Sir Harold Ridley ने सेंट थॉमस हॉस्पिटल लंदन में विश्व का पहला लेंस, कृत्रिम इंट्राओकुलर लेंस का सफल प्रत्यारोपण किया। साथियों, कृत्रिम इंट्राओकुलर लेंस के प्रत्यारोपण की कहानी बड़ी दिलचस्प है। यह कहानी की शुरुआत वर्ल्ड वार टू से स्टार्ट होती है। दिनांक 15 अगस्त 1940 को रॉयल एयरफोर्स ब्रिटेन के pilot lieutenant Gordon Mouse Cleaver को आदेश मिलता है कि वे तुरंत हॉकर हरिकेन नामक लड़ाकू विमान को उड़ाकर ले जाएं और जर्मनी जो कि पोलैंड को इन्वेड कर रहा था उसको रोकें। Gordon Mouse Cleaver Hawker Hurricane को उड़ाते हैं और जैसे ही वो उड़ान भरते हैं, जर्मन मशीन गन से निकला हुआ एक गोला उनके विमान को पूरी तरह से तहस नहस कर देता है। गॉर्डन माउस क्लीवर विमान को पलटाते हैं और पैराशूट लगाकर कूदने में कामयाब हो जाते हैं, लेकिन उनको काफ़ी ज़्यादा चोट लगी होती है। उनकी दाहिनी आंख पूरी तरह से ख़राब हो चुकी होती है और बाईं आंख में भी विमान की कॉकपिट से, विंडशील्ड से टुकड़े जो कि पर्सपेक्स से बने हुए थे, एक्रेलिक प्लास्टिक से बने हुए थे, उनकी आंख में चले जाते हैं। जब वे अपनी आंख का इलाज कराने के लिए डॉक्टर हेरोल्ड रिडले के पास जाते हैं तो डॉक्टर हेरोल्ड रिडले उनका इलाज करते समय कृत्रिम इंट्राओकुलर लेंस के बारे में सोचते हैं। ये आइडिया उनको स्टीफन पेरी नामक एक मेडिकल स्टूडेंट से मिलता है Stephen Perry doctor Harold Ridley के ऑपरेशन थिएटर में मोतियाबिंद ऑपरेशन को देखने के लिए आते हैं और वे कहते हैं कि it is a pity if you can not replace the cataractous lens with an artificial lens. Doctor Ridley को वो आइडिया उनके मस्तिष्क में कौन था है और वे P M M A polymethyl methacrylate नामक मटेरियल से कृत्रिम इंट्राओकुलर लेंस बनाने के लिए Rayner and Keeler optical limited नामक कंपनी के मिस्टर जॉन पाइक से संपर्क करते हैं। यह ऑपरेशन बहुत ही गुप्त रखा जाता है। गुप्त तरीके से मिस्टर पाइक कृत्रिम इंट्राओकुलर लेंस बनाकर डॉक्टर रिडले को देते हैं और डॉक्टर रिडले 8 फरवरी 1950 को 45 वर्षीय महिला की बाईं आंख में इस लेंस का सफल प्रत्यारोपण सेंट थॉमस हॉस्पिटल लंदन में करते हैं। साथियों, सफल ऑपरेशन के बाद डॉक्टर रिडले का विश्व भर में विरोध होता है। विश्व भर के नेत्र चिकित्सक, एकेडमिक प्रोफेसर्स इस डिस्कवरी से खुश नहीं होते हैं, वे इसका विरोध करते हैं और डॉक्टर रिडले इस समय बड़े परेशान होते हैं। उन्हें अपना मेडिकल लाइसेंस जाने का भी खतरा रहता है। वे, वे जानते हैं कि ये कदम बहुत रिस्की हो सकता है उनके मेडिकल करियर के लिए, लेकिन वे हिम्मत नहीं हारते हैं और इंटरनेशनल इंट्राओकुलर इम्प्लांट क्लब के जरिए धीरे-धीरे इंट्राओकुलर लेंस की का आविष्कार विश्व भर में पहुंचता है। 1980 के दशक में American food and drug administration के द्वारा, एफडीए के द्वारा इंट्राओकुलर लेंस को मान्यता दी जाती है और उसके पश्चात ये डिस्कवरी पूरे विश्व भर में करोड़ों लोगों को नई रोशनी देती है। साथियों, दिनांक 10 जुलाई 1906 को सर हेरोल्ड रिडले का जन्म हुआ था और आज विश्व भर में लगभग 2 करोड़ से अधिक व्यक्तियों को हर वर्ष cataract surgery with intraocular lens प्रत्यारोपण नामक ऑपरेशन किया जाता है। यदि हम भारत की बात करें तो भारत में लगभग 70 लाख व्यक्ति हर वर्ष मोतियाबिंद ऑपरेशन और कृत्रिम लेंस प्रत्यारोपण नामक सर्जरी करवाते हैं। आज ये सर्जरी मानव शरीर में सबसे अधिक नंबर्स में की जाने वाली सर्जरी है। आइए हम डॉक्टर हेरोल्ड रिडले के बर्थडे 10 जुलाई को उनके द्वारा किए गए इस अति महत्वपूर्ण आविष्कार के लिए उनको नमन करते चलें, उनको सलाम करते चलें। धन्यवाद, नमस्कार। डॉक्टर सुरेश पांडे, सुविनय चिकित्सालय Kota.